Hello, I am Ritu Singh and you are watching Expose India.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया और आप देख रहे हैं Expose India. तो एक बार फिर मैं हाजिर हूं आप सभी के लिए देश और दुनिया की कुछ बड़ी खबरों के साथ। लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में अपना दल से गठबंधन किया है। इसके तहत कृष्णा पटेल की पार्टी यूपी की दो सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बता दें कि केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने एक दिन पहले ही अपनी पार्टी अपना दल और बीजेपी के साथ गठबंधन को अंतिम रूप दिया है। इसके एक दिन बाद उनकी मां कृष्णा पटेल की अगुवाई वाले अपना दल ने कांग्रेस से हाथ मिलाया है। कांग्रेस ने अपना दल को उत्तर प्रदेश की दो सीटें दी है। ये सीटें हैं गोंडा और पीलीभीत। इन दोनों सीटों पर कृष्णा पटेल लोकसभा चुनाव 2019 के लिए अपने कैंडिडेट उतारेगी। रिपोर्ट के मुताबिक अपना दल भी एक और सीट की मांग कर रहा है। ये सीट है यूपी की चर्चित फूलपुर सीट। वहीं दिल्ली में केंद्रीय चुनाव समिति की मैराथन बैठक हुई। करीब आठ घंटे तक चली मीटिंग में प्रधानमंत्री मोदी जी मौजूद रहे। माना जा रहा है कि आज यूपी समेत कई अन्य राज्यों के उम्मीदवारों के नामों पर भी फैसला होगा। इस बार पार्टी शाहनवाज हुसैन को टिकट नहीं देंगी। बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक शाम करीब साढ़े छह बजे शुरू हुई थी। पीएम मोदी पूरी मीटिंग में एक एक नाम सुनते रहे और पार्टी के नेताओं के साथ मिलकर फैसला लेते रहे। बता दें कि रविशंकर प्रसाद को अपना साहिब से टिकट मिला है। 2014 में शत्रुघ्न सिन्हा ने यहां से चुनाव लड़ा था, लेकिन बागी तेवर के चलते उनका टिकट कटना तय माना जा रहा था। बता दें कि अब शत्रुघ्न सिन्हा की जगह ये टिकट रविशंकर प्रसाद को मिल सकता है। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा लखनऊ पहुंच गई है। यहां पर वह आज पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। इसके बाद सोमवार से प्रियंका की गंगा यात्रा शुरू होगी। प्रयागराज से वाराणसी तक प्रियंका स्टीमर के जरिए यात्रा करेंगे। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी ने कांग्रेस के सभी कार्यकर्ताओं को खत भी लिखा है, जिसमें उन्होंने लिखा कि राजनीति बदलनी है। प्रधानमंत्री द्वारा चलाए गए अभियान मैं भी चौकीदार के तहत बीजेपी कार्यकर्ताओं ने भी ट्विटर पर अपना नाम चौकीदार रख लिया है। आपको बता दें, पीएम मोदी ने अपना नाम बदलकर चौकीदार नरेंद्र मोदी कर लिया है। पीएम मोदी के अलावा भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने भी अपना नाम बदलकर चौकीदार अमित शाह कर लिया है। मोदी शाह के अलावा कई और भाजपा नेताओं ने अपने नाम के आगे चौकीदार लगा लिया है। बता दें कि पीएम मोदी ने शनिवार को मैं भी चौकीदार अभियान की शुरुआत की और एक वीडियो ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने मैं भी चौकीदार अभियान के साथ लोकसभा चुनाव 2019 के लिए भाजपा के अभियान की शुरुआत की। पीएम मोदी इस अभियान के तहत 31 मार्च को देश भर के लोगों से बातचीत करेंगे। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू प्रसाद यादव के वार्ड में छापा मारा गया। बता दें कि Rajendra institute of medical science स्थित पेइंग वार्ड में शनिवार को छापा मारा गया है। जेल प्रशासन और जिला पुलिस ने ये छापा मारा है। बता दें, लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले के चार मामलों में सजा काट रहे हैं। ये छापा जेल आईजी वीरेंद्र भूषण के आदेश पर मारा गया। जानकारी के मुताबिक लोकसभा चुनाव 2019 से पहले राज्य चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों के अनुसार ही जेल के अधिकारियों ने जिला पुलिस के अधिकारियों के साथ उनके वार्ड में सर्च ऑपरेशन चलाया। हालांकि इस छापे पर लालू के रिस्म पेइंग वार्ड से कोई आपत्तिजनक चीज नहीं मिली है। ऐसे ही देश और दुनिया की तमाम और भी बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Expose India. लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Hello, I am Ritu Singh and you are watching Expose India.